नमस्कार दोस्तों, Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो में हम CGPSC mains के सिलेबस के पेपर 5 भाग 1 पर चर्चा करेंगे, जो कि आधारित है भारतीय अर्थव्यवस्था विषय पर, indian economy सब्जेक्ट पर। आप सभी को यह ज्ञात है कि हमारे द्वारा यूट्यूब चैनल में आप सभी को cgpsc mains के सिलेबस में जितने भी विषय हैं उन सभी विषयों पर किस प्रकार की रणनीति रखनी चाहिए, किस तरह का पैटर्न फॉलो किया जाता है, किस तरह से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं, इन सभी बातों से संबंधित मार्गदर्शन दिया जा रहा है। और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए पेपर 5 भाग 1 भारतीय अर्थव्यवस्था विषय पर चर्चा हम करेंगे इस वीडियो में। वीडियो की शुरुआत में ही हम वो इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं जिन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के आधार पर पूरा वीडियो चलने वाला है, अर्थात जो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। सबसे पहले हम पेपर पैटर्न पर बात करेंगे। पेपर पैटर्न पर क्या बात होने वाला है, इसमें हम यही देखने वाले हैं कि, अ, पेपर 5 पार्ट 1 से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 2 नंबर के कितने क्वेश्चन आते हैं, कितने शब्द के होते हैं और उसमें किस तरह का अप्रोच रखना चाहिए, टाइम यूटिलाइज कैसे करें, उसको स्ट्रेटेजिकली प्लान आउट कैसे करें, ये सारी चीज़ पेपर डिस्कशन पर होगी। दूसरा जो पॉइंट होगा जिस पर हम बात करेंगे यह है सिलेबस डिस्कशन। सिलेबस डिस्कशन पर हम देखेंगे कि CGPSC के पेपर 5 भाग 1 में इस विषय पर आधारित कौन-कौन से शब्द लिखे गए हैं सिलेबस के रूप में। और मेरे हिसाब से इस पूरे डिस्कशन में, इस पूरे वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये सिलेबस डिस्कशन ही होने वाला है, क्योंकि कई छात्रों के द्वारा बार-बार ये पूछा गया है मुझसे कि सर जब हम इकोनॉमी पेपर का क्वेश्चन पेपर देखते हैं तो उसमें कई ऐसे शब्द होते हैं, कई ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसका उल्लेख सिलेबस में कहीं नहीं है, जैसे डिसइन्वेस्टमेंट, स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट, जनांकिकी लाभांश, इन सारे शब्दों पर आधारित प्रश्न पूछे गए हैं, लेकिन इनका उल्लेख मेंस के सिलेबस में नहीं है। तो अगर इस तरह से क्वेश्चन आएंगे तो हम इस पेपर को लेकर कैसा अप्रोच बनाएं, ये कई बार पूछा गया। और सभी के लिए एक ही जवाब होता है कि अगर आप सिलेबस को बारीकी से देखें, उसे समझें, तब आप पाएंगे कि ये सारे शब्द जो आपको सिर्फ पेपर में दिख रहे हैं ये कहीं ना कहीं आपके सिलेबस से भी जुड़े हुए हैं, बस हमें सिलेबस थोड़ा अच्छे से पहचानने की जरूरत है। और ये सारी बातें indian economy के सिलेबस के साथ तो ज़्यादा फिट बैठती है, इसलिए सिलेबस डिस्कशन बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस पूरे डिस्कशन का, इस पूरे वीडियो का। साथ ही साथ जब आप ये सिलेबस डिस्कशन करेंगे ना, तो आपका एक नजरिया डेवलप हो जाएगा, आपका एक अप्रोच विकसित होगा, आपका ओरिएंटेशन होगा कि इस विषय को लेकर आप किस तरह से आगे बढ़ें।
आपका वो सवाल क्लियर होगा कैसे, इस पेपर को कैसे तैयार किया जाए, वो कैसे तैयार करने वाला जो सवाल है उसका जवाब आपको सिलेबस डिस्कशन से मिल जाएगा। ओरिएंटेशन, नजरिया, कैसे आगे बढ़ें, क्या-क्या पढ़ना है, किन चीजों को छोड़ना है, वो सारी चीज सिलेबस डिस्कशन से क्लियर हो जाएगी। और फिर से दोहराता हूं वही बात कि इसी कारण से ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस पूरे वीडियो का। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो तीसरा पार्ट हम डिस्कस करेंगे, जब सिलेबस में समझ हमारी विकसित हो जाएगी तो तीसरा पार्ट समझने के लिए हम तैयार हो जाएंगे। और तीसरा पार्ट क्या है? रिलेवेंट टॉपिक्स, अर्थात महत्वपूर्ण टॉपिक्स या महत्वपूर्ण पार्ट इस पूरे सिलेबस का। क्योंकि पूरा सिलेबस जब हम देखेंगे तो कुछ उसमें से ऐसे पार्ट हैं जिसमें से हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है। तो उन टॉपिक्स को, उन पार्ट को, उन भागों को तैयार कर लेना बहुत समझदारी की बात है। क्योंकि अगर हमें तैयार करना ही है किसी विषय को तो सबसे पहले प्राथमिकता में तो यही आता है कि जिससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसे सबसे पहले और सबसे बढ़िया तरीके से तैयार कर लिया जाए। और ये समझ विकसित करने के लिए वो रिलेवेंट टॉपिक्स पर हम बात कर लेंगे कि वो महत्वपूर्ण टॉपिक्स कौन-कौन से। उसके बाद चौथे पार्ट पर हम बात करेंगे कि जब हम indian economy सब्जेक्ट्स पर आधारित आंसर्स लिखें तो कौन-कौन से वो महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना चाहिए, जिन्हें फॉलो करना चाहिए आंसर राइटिंग करते समय। क्योंकि जब मेंस के एग्जाम में हम बैठते हैं तो हमारे पास समय की सीमा होती है, शब्दों की सीमा होती है, और उतने कम समय पर सटीक उत्तर कैसे लिखा जाए ये हमें पहले से विकसित कर लेना चाहिए। ये एटीट्यूड, ये हैबिट हमारा पहले से बन जाना चाहिए कि कम समय पर, कम शब्दों पर या सीमित शब्दों पर ज्यादा प्रभावी उत्तर कैसे लिखें। ये प्रैक्टिस से आएगा, लेकिन प्रैक्टिस करते समय हमें कौन सी बातें ध्यान में रखनी है उन सारी चीजों पर बात करेंगे इस फोर्थ पॉइंट पर, important points for answer writing पर, उत्तर लेखन हेतु महत्वपूर्ण बिंदु है। जो अंतिम भाग होगा वो होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कशन। पिछले वर्षों में, विगत वर्षों में जो, अ, क्वेश्चन आए हैं इस सब्जेक्ट को लेकर, उन क्वेश्चंस पर हम नजर डालेंगे और इन सारी बातों को जो हम ये चार पॉइंट तक सीखे हैं, चार पॉइंट तक जो बातें हमने समझी हैं, उसको यहाँ पर अप्लाई करके देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट से। पहले पार्ट पर हम पेपर डिस्कशन या पेपर पैटर्न पर बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम ये देखने वाले हैं कि कितने क्वेश्चंस कितने मार्क्स के आएंगे और उसमें जो मैक्सिमम वर्ड लिमिट होंगे वो कितने होंगे। तो सबसे पहले भाग से शुरू करते हैं। पेपर 5 भाग 1 से 8 क्वेश्चन आएंगे और सभी क्वेश्चन 2 मार्क्स के होंगे और इन क्वेश्चंस के लिए जो अधिकतम शब्द सीमा दी गई है वह है 30 शब्द, 30 वर्ड्स।
पांच क्वेश्चंस आएंगे चार नंबर वाले क्वेश्चंस के, मार्क्स होंगे प्रति क्वेश्चन चार मार्क्स, और अधिकतम शब्द सीमा हमें मिलती है इसमें साठ शब्दों की, सिक्सटी वर्ड्स की। तीन क्वेश्चन होंगे आठ नंबर वाले क्वेश्चंस के और मैक्सिमम वर्ड लिमिट है सौ, और एक क्वेश्चन होगा पंद्रह नंबर का और अधिकतम शब्द सीमा है एक सौ पचहत्तर। तो आप सभी को ये ज्ञात है कि जो हमारे पेपर हैं, खासकर पेपर थ्री से लेकर पेपर सेवन तक, ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है। और तीन पार्ट में अगर मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन हम देखें तो पार्ट वन और पार्ट थ्री पचहत्तर अंकों का होगा, भाग दो पार्ट टू पचास अंकों का होगा, और इस तरह से पूरा पेपर दो सौ अंकों का होता है। अब क्योंकि indian economy भाग एक में है तो इसे जो मार्क्स अलॉट किए गए हैं मैक्सिमम वो है पचहत्तर। तो जरा हम कैलकुलेट करके देख भी लेते हैं। दो नंबर वाले आठ क्वेश्चन, तो इसमें आप अधिकतम सोलह अंक अर्जित कर सकते हैं। चार नंबर वाले पांच क्वेश्चन, तो इसमें आप अधिकतम बीस अंक अर्जित कर सकते हैं। आठ नंबर वाले तीन क्वेश्चन, तो इसमें आप अधिकतम चौबीस अंक अर्जित कर सकते हैं। और पंद्रह नंबर वाले एक क्वेश्चन, तो इसमें आप पंद्रह नंबर ही अर्जित कर सकते हैं। तो सोलह बीस छत्तीस, छत्तीस और चौबीस साठ, साठ और पंद्रह हो गया पचहत्तर। जो टोटल क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जो कंपलसरली आपको लिखने ही है, वो है सत्रह। ऐसा क्यों कहा मैंने? क्योंकि जब आप ये लास्ट वाला पार्ट देखेंगे, जो पंद्रह नंबर वाले क्वेश्चन है, वो दो क्वेश्चन आते हैं उसमें से, जिसमें से एक लिखना होता है। तो अगर कंपलसरली देखें कि कंपलसरली कितने क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, तो सत्रह क्वेश्चन पेपर फाइव पार्ट वन से करने हैं। क्लियर है? टोटल जो शब्द सीमा दिख रही है कि कितने वर्ड मैक्सिमम आपको लिखने हैं इस indian economy सब्जेक्ट से, तो वह है एक हजार पंद्रह। कैलकुलेट करेंगे आपको मिल जाएगा, अनावश्यक उसे कैलकुलेट करने की यहाँ पे आवश्यकता नहीं लगती। ठीक है, चलिए तो पेपर पैटर्न ये ध्यान रखिए, आठ क्वेश्चन दो नंबर वाले, पांच क्वेश्चन चार नंबर वाले, तीन क्वेश्चन आठ नंबर वाले और एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं सिलेबस पर। चलिए, एज इट इज जैसा सिलेबस लिखा होता है वैसा ही मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है, ताकि कोई भी शब्द या कहीं पर भी कॉमा या पूर्ण विराम इधर उधर ना हो, क्योंकि उसका भी कहीं अर्थ होता है। चलिए, सबसे पहले क्या लिखा हुआ है? राष्ट्रीय एवं प्रति व्यक्ति आय। ठीक है, राष्ट्रीय एवं प्रति व्यक्ति आय।
ये कौन सा पार्ट है? देखिए, जब हम राष्ट्रीय एवं प्रति व्यक्ति आय कहते हैं तो सामान्य तौर पर किताबों में या हमारे पढ़ाई में ये पूरा पार्ट नेशनल इनकम या राष्ट्रीय आय के अंतर्गत कवर होता है। ठीक है, अब जरा इस पर थोड़ी सी विस्तार पूर्वक चर्चा करते हैं। National income, national income chapter, national income chapter में क्या डिस्कस किया जाता है या क्या पढ़ा जाता है? तो इसमें सबसे पहले तो नेशनल इनकम के जो विभिन्न दृष्टिकोण हैं उन सभी दृष्टिकोणों पर हम बात करते हैं, जैसे कि जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, प्रति व्यक्ति आय अर्थात per capita income, personal income, disposable income जिसे आप व्यय योग्य आय भी कहते हैं। तो यहां पर इस सिलेबस में आपको कहीं पर अलग से जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी ऐसा लिखा हुआ नहीं दिखेगा, लेकिन अगर राष्ट्रीय एवं प्रति व्यक्ति आय कह दिया गया है तो उसके अंतर्गत ये सारी बातें आ ही जाएंगी ऑटोमेटिकली, अंतर्निहित है ये मामला। तो GDP, GNP, NNP, per capita income, व्यक्तिगत आय, व्यय योग्य आय, ये सारे पार्ट हमें पढ़ने होंगे। और क्वेश्चन पूछा भी गया है, जीएनपी पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है, जीएनपी जीडीपी के मध्य डिफरेंस पर क्वेश्चन पूछा गया है, और ये सारे राष्ट्रीय आय के विभिन्न दृष्टिकोण होते हैं। क्लियर है? और इसे पढ़ने के बाद, इसे पढ़ने के बाद हम एक दूसरे पड़ाव पर चलते हैं नेशनल इनकम के, जिसमें हम स्थिर भाव या प्रचलित भाव, स्थिर भाव एवं प्रचलित भाव वाला कंसेप्ट समझते हैं, constant price and current price, जो कि कहीं ना कहीं कनेक्टेड है इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन या मुद्रा स्फीति से, मुद्रा स्फीति से। ठीक, फिर पढ़ा जाता है कारक लागत एवं बाजार लागत वाला कंसेप्ट, और GDP at factor cost, market cost भी इसे कहते हैं, और ये भी एग्जाम में पूछा गया है। जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट दो नंबर में ही पूछा गया है, लेकिन पूछा गया है। फिर वैसे ही मापन की विधि पढ़ी जाती है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण होता है व्यय विधि, जिसमें आप एक इक्वेशन पढ़ते हैं C plus I plus G plus X minus M, और इस पर बेस्ड भी क्वेश्चन पूछा गया है।
ठीक है, तो जब आप पहला भाग देखें तो उस पहले भाग मात्र वो तीन चार शब्दों के अंदर इतनी सारी बातें छुपी हुई हैं। तो इतना अगर आप पढ़ लेंगे तो मैं ये नहीं कहता कि उस भाग से कोई और क्वेश्चन या कोई और डायमेंशन नहीं निकल सकता, लेकिन 95 डायमेंशन इतने भाग से कवर हो जाएंगे। तो सिलेबस का जो सबसे पहला भाग है, कॉमा के पहला वाला पार्ट, उसके अंतर्गत इतनी सारी चीजें हमें पढ़नी है। और ये बात मैं अनुभवों के आधार पर कह रहा हूं, प्रीवियस ईयर पेपर को देखकर जो अनुभव विकसित हुआ है उस उस अनुभव के आधार पर ये सारी बातें आपको बता रहा हूं, ये सारे भाग आप लोगों को समझा रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, सिलेबस के अगले भाग पर चलते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक परिवर्तन, सकल घरेलू उत्पाद एवं कार्यशक्ति। एक बार क्वेश्चन पूछा गया है इस भाग से, ये जो सेकंड वाला पार्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक परिवर्तन, एक बार क्वेश्चन इससे पूछा गया है। और तब पूछा गया था जब पेपर का पैटर्न थोड़ा अलग था, 2017 के पहले की कहानी है, जहां पर आखिरी में काफी बड़े-बड़े क्वेश्चंस लिखने पड़ते थे, मतलब काफी ज्यादा शब्दों के क्वेश्चन आते थे, पाँच-पाँच सौ शब्दों में लिखना पड़ता था। उस टाइम पर ये भाग से क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन अमूमन इस भाग से क्वेश्चन देखा नहीं जा रहा है। और अगर आप देखें कि ये वाला जो पार्ट है जिसमें भारतीय अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक परिवर्तन, ये अपने आप में कोई एक टॉपिक नहीं है। ये इस पूरे सिलेबस में जितने भी भाग आप कवर करेंगे, चाहे वो राष्ट्रीय आय हो, चाहे मुद्रा स्फीति हो, मौद्रिक नीति हो, सरकार की राजकोषीय नीति हो, भुगतान का संतुलन हो, आर्थिक सुधार हो, गरीबी बेरोजगारी संबंधित मुद्दे हो, उन सारे पार्ट को जब आप पढ़ के समझ लेंगे तो उससे जो निचोड़ आएगा अर्थ भारतीय अर्थव्यवस्था को लेकर, उस निचोड़ को जब आप कुछ शब्दों पर लिख देंगे तो ये कुछ ऐसा ही दिखेगा, भारतीय अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक परिवर्तन। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसके साथ एक काम करते हैं, हम वो तीसरा वाला टॉपिक भी लेकर चलते हैं जो हमारे डिस्कशन में था, जहां पर रिलेवेंट टॉपिक्स पर हम बात करेंगे। तो यहां पर मैं आपको ये भी बताता जा रहा हूं कि आ, कौन सा भाग जो है उससे सामान्य तौर पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन सा पार्ट ऐसे हैं जिससे क्वेश्चन जनरली हम नहीं देखते हैं। तो रिलेवेंट टॉपिक वाला डिस्कशन साथ साथ में ही कवर करते चलते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्रों की भूमिका में परिवर्तन एवं नवीनतम योजनाओं के कुल योजनागत व्यय में उनके हिस्से, ये पूरा एक पार्ट है। ठीक है, इसमें थोड़ा सा ना रुक के आते हैं, पहले नीचे चलते हैं, क्योंकि ये जो बीच का भाग है ना, इसमें चर्चा थोड़ी सी बाद में कर लें तो ज्यादा बेटर है, लेकिन करेंगे जरूर। ऐसा मत सोचना अरे सर इसको तो बता दो।
छोड़ छोड़ के आगे बढ़ रहे हो कैसा? नहीं, ऐसा नहीं है, समझेंगे आगे। क्या ना फ्लो है एक, वो फ्लो मेंटेन करना चाहता हूं मैं। ये कुछ ऐसे टॉपिक है जिनसे फ्लो थोड़ा सा, मेरा फ्लो थोड़ा सा इधर उधर होगा, कवर सब होगा, लेकिन फ्लो में हम आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आया आर्थिक सुधार, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स अब देखें तो दो नजरिए पर देखा जा सकता है। अभी क्लियरली मेंशन नहीं है, सिर्फ इकोनॉमिक रिफॉर्म कह दिया है। तो भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म सामान्य तौर पर माना जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे में जो आर्थिक सुधार देश में आए थे, जिसे हम एलपीजी रिफॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं। तो सामान्य तौर पर आर्थिक सुधार या इकोनॉमिक रिफॉर्म जो सिलेबस में लिखा है उसका वही मतलब है। लेकिन अगर स्पेशली यहां पर यह मेंशन नहीं है उन्नीस सौ इक्यानवे या एलपीजी, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, तो फिर इसका दायरा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, इसके आयाम बहुत सारे हो जाते हैं। फिर तो स्वतंत्रता के बाद जब देश आज़ाद हुआ, उसके बाद अर्थव्यवस्था में जितने भी सुधार किए गए, जो भी बड़े निर्णय लिए गए, चाहे वो हरित क्रांति हो, चाहे वो नेशनलाइजेशन हो, चाहे इंश्योरेंस का नेशनलाइजेशन हो, वो ये सारी चीज़ें जो भी बड़े बड़े निर्णय लिए गए इकोनॉमिक सिनेरियो को बेटर करने के लिए, वो सारे बड़े निर्णय आर्थिक सुधार के आयाम के अंदर आ जाते हैं, इस सारे इसके अम्ब्रेला के नीचे आ जाते हैं। अगर उन्नीस सौ इक्यानवे या सिर्फ एलपीजी नहीं लिखा है तो। लेकिन, लेकिन फिर भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर हम पेपर को देखें, क्वेश्चन पेपर देखें, तो सामान्य तौर पर ये जो इकोनॉमिक रिफॉर्म से क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, वो 1991 के एलपीजी रिफॉर्म पर ही केंद्रित है। लेकिन मेंटली प्रिपेयर रहना कि स्वतंत्रता के बाद जो भी बड़े निर्णय लिए गए हैं या भी जो बड़ा चीज हुआ है वो इसके अंदर आएगा जरूर। क्योंकि पहले जब हम indian economy का सिलेबस देखते हैं, पहले जो पेपर पैटर्न चेंज होने से पहले जो भाग था उसको अगर हम देखें तो वहां पर प्लानिंग भी था, लेकिन उसके बाद जब सिलेबस चेंज किया गया तो प्लानिंग वाला पार्ट, योजना वाला भाग मेंस के सिलेबस से हटा दिया गया। पंचवर्षीय योजना, ये सारा जो चीज था वो हट चुका है। इसके पीछे कई ऐसे तार्किक कारण हैं कि योजना आयोग तो अब समाप्त कर दिया गया है, इसलिए पंचवर्षीय योजनाओं की उतनी बड़ी भूमिका नहीं रह जाती हमारे अध्ययन में। लेकिन एक दूसरा नजरिया भी है योजना को देखने का। योजना भारत का आर्थिक इतिहास है। जब आप फाइव ईयर प्लान देखते हैं, फाइव ईयर प्लान किस समीकरण में लाए गए, फाइव ईयर प्लान लाने के समय क्या उद्देश्य रखे गए, उन फाइव ईयर प्लान्स के क्या टारगेट्स थे, क्या उनके आउटपुट निकले, क्या उसमें विफलताएं आई, विफलताओं के क्या कारण थे, जब इन सारे चीजों का अध्ययन किया जाता है तब आप भारतीय अर्थव्यवस्था आजादी के बाद किस तरह से मोल्ड हुई, किस तरह से दिशा और गति धारण किए हुए आगे बढ़ी, इन सारी चीजों का ज्ञान मिल जाता है।
तो वैसे तो देखा जाए तो प्लानिंग या योजना एक टॉपिक है, लेकिन दूसरा जो नजरिया है वो क्या है, स्वतंत्रता के बाद भारतीय इतिहास का, भारतीय आर्थिक अर्थव्यवस्था का इतिहास है। उस नजरिए से हम उसे पढ़ते हैं और इस कारण से वो वाला पार्ट आर्थिक सुधार के साथ में भी जुड़ जाता है। तो इकोनॉमिक रिफॉर्म या आर्थिक सुधार मोटे-मोटे तौर पर एलपीजी रिफॉर्म, लेकिन अपने आप को तैयार रख लेना कि जो भी निर्णय लिए गए थे इकोनॉमिक सिनेरियो को बेटर करने के लिए, सुधार करने के लिए, वो सारा इसके अंदर आएगा। क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हाँ पूछे जाते हैं, और बड़े-बड़े क्वेश्चंस यहां पर आते हैं, ठीक है। तो एक पार्ट जो मेजर हो गया नेशनल इनकम, दूसरा क्या है आर्थिक सुधार, इकोनॉमिक रिफॉर्म। अब आगे बढ़ते हैं, निर्धनता एवं बेरोजगारी की समस्याएं, माप एवं उन्हें दूर करने के लिए किए गए उपाय। तो देखिए, सबसे ज्यादा विस्तार पूर्वक उल्लेख अगर किसी टॉपिक का है तो इसी का है, क्योंकि इसमें स्पेशली बता दिया गया कि भाई गरीबी एवं बेरोजगारी हमें पढ़नी है, ठीक है, किन पिलर्स के आधार पर पढ़नी है कि भाई इन, इनसे क्या समस्याएं आती हैं या ये समस्या किन कारणों से आए हैं, ठीक है। और जब आप ये समस्या के कारण समझ जाएं या इन समस्या से जो बाकी समस्याएं आती हैं उन्हें समझ जाएं, तो अगला भाग पढ़ा जाता है कि इसे मेजर कैसे किया जाता है, मापन के तरीके क्या होंगे, कि कैसे मेजर किया जाएगा कि भारत देश में किस प्रकार की बेरोजगारी है और कौन सी बेरोजगारी है। तो ये वाला पार्ट होता है। कई इसके लिए रिकमेंडेशंस आए हैं और कई सारे पैमाने तय किए गए हैं इन सारी चीज़ों को मेजर करने का, वो इसके अंतर्गत सामान्य तौर पर लोग पढ़ते ही हैं। फिर उसके बाद जो बड़ा पिक्चर क्रिएट करता है वो क्या है, उन्हें दूर करने के लिए किए गए उपाय। गरीबी एवं बेरोजगारी को दूर करने के लिए किए गए उपाय। सीधे तौर पर दिमाग में आता है गवर्नमेंट के स्कीम्स, सबसे पहला तो यही आता है और यही आना भी चाहिए। अब बात आती है कि कितना स्कीम्स, कब का स्कीम, पुराना वाला नया वाला, कौन सा स्कीम। तो इसके लिए जवाब क्या है, धैर्य रखिएगा, घबराना नहीं है। जब आप पेपर लिख रहे हैं उस समय जो स्कीम्स एग्जीक्यूशन में हैं, इंप्लीमेंटेशन में हैं, वर्तमान में जो जिनकी कुछ भूमिका हो रही है, उन्हें तो आप लिखेंगे ही, उन्हें तो आप पढ़ेंगे। लेकिन कुछ ऐसे स्कीम्स जरूर होंगे जो कई सालों पहले, एक दो दशक पहले पिक्चर में आए थे और अभी भी उनको लेकर चर्चा की जा रही है और अभी भी उनकी प्रमाणिकता पर संदेह नहीं किया जा सकता। मनरेगा जैसे, अब ये रिसेंट में लाया गया बात तो नहीं, लेकिन अगर 2005-6 की बात करें तो हाँ, तो भाई रिसेंट वाला तो आपको तैयार करना है, इसमें तो कोई सवाल ही नहीं है। लेकिन ऐसे बड़े स्कीम्स, बड़े योजना जो पहले लाए गए थे उन्हें भी तैयार करना है। क्लियर है? तो इन पिलर्स पर ये निर्धनता एवं बेरोजगारी की समस्या वाला टॉपिक कवर किया जाएगा। तो जो रिलेवेंट टॉपिक या बड़े टॉपिक हम देखें तो इसमें आपको दिख जाएगा। अब देखिए, इसमें एक पार्ट ये है कि बेरोजगारी के प्रकार क्या होते हैं, ऐसा नहीं लिखा है, सब लिख दिया गया है, समस्या क्या है, माप कैसे करते हैं, दूर करने के लिए क्या उपाय है, लेकिन बेरोजगारी के विभिन्न प्रकार इसके बारे में लिखा नहीं हुआ है। लेकिन क्वेश्चन देखो तो हर दूसरे साल पूछा जाता है कि प्रच्छन्न बेरोजगारी को डिस्क्राइब करो, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, संरचनात्मक बेरोजगारी क्या होती है। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लिखा नहीं हुआ है, लेकिन बेरोजगारी अगर पढ़ोगे तो ये जरूरी हो जाता है कि उसे पढ़ना ही पड़ेगा। तो indian economy सब्जेक्ट के साथ में सिर्फ सिलेबस में लिखे हुए शब्दों को आंख बंद करके फॉलो करते जाना सही तरीका नहीं है। उस टॉपिक को पढ़ने के बाद इसके क्या विभिन्न महत्वपूर्ण आयाम होते हैं उन पर भी नजर फेर लेना है, क्योंकि क्वेश्चन वहां से भी आता है। आगे बढ़ते हैं। अगला है मौद्रिक नीति, भारतीय बैंकिंग एवं गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थानों के स्वरूप एवं उनमें 1990 के दशक में जो सुधार हुए हैं वो सुधार, ठीक है, एक मिनट, ठीक, 1990 के सुधार। फिर है रिजर्व बैंक के साख का नियमन। ये पूरे टॉपिक को, इस पूरे भाग को हम एक पार्ट में रख सकते हैं। यहां पे मैं लिखता हूं कि किस पार्ट में हम इसे रख सकते हैं। इन्फ्लेशन, सर मुद्रास्फीति तो कहीं नहीं देखे, लेकिन मौद्रिक नीति देखे ना, मौद्रिक नीति आ गया। मौद्रिक नीति इन्फ्लेशन के बाद ही आएगा। बिना इन्फ्लेशन पढ़े, बिना इन्फ्लेशन कवर किए, बिना मुद्रास्फीति कवर किए मौद्रिक नीति नहीं पढ़ी जाती, क्योंकि मौद्रिक नीति कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन से रिलेटेड वाला कंसेप्ट। इन्फ्लेशन पढ़ेंगे, उसके भी विभिन्न आयाम देखेंगे, फिर उसके बाद मौद्रिक नीति क्यों लाई जाती है, तो जब मूल्य की स्थिरता करनी हो और आर्थिक वृद्धि भी बनानी हो और इन दोनों उद्देश्यों के बीच में संतुलन निर्माण करना हो तो मौद्रिक नीति का निर्माण किया जाता है। तो मूल्य स्थिरता और आर्थिक वृद्धि के बीच संतुलन, तो भाई मूल्य स्थिरता पर तो बात करनी पड़ेगी ना, वो मूल्य स्थिरता पर बात होगी कब, इन्फ्लेशन के अंतर्गत। तो इस पूरे पार्ट को हम इन्फ्लेशन, मॉनेटरी पॉलिसी अर्थात मौद्रिक नीति, के अंतर्गत कवर करेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद bank and non banking financial company. एक चीज ये ध्यान देने वाली है कि ना तो सिलेबस में उल्लेखित है और ना ही एग्जाम में ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। Capital markets, bond, debentures, share, stocks, इन सारी चीजों पर ज्यादा बात नहीं किया गया है सिलेबस में और ना तो ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन इस पर अभी चर्चा खत्म नहीं हुई है। अब आपने देख लिया कि ठीक है, मौद्रिक नीति लिखा है मतलब इन्फ्लेशन पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा सा समझ लेंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप सिलेबस क्वेश्चन पेपर देखें तो मुद्रा स्फीति अर्थात इन्फ्लेशन के विभिन्न प्रकार पूछे गए हैं। इन्फ्लेशन को कैसे मेजर किया जाता है, मापन पूछा गया है। सीपीआई, डब्ल्यूपीआई, इनके बीच का डिफरेंस, डब्ल्यूपीआई पर 4 नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। जब आप टॉपिक या जब आप क्वेश्चन पेपर देखें तो इन्फ्लेशन के प्रकार, मापन और साथ ही साथ मुद्रा स्फीति के विभिन्न प्रभाव अर्थव्यवस्था में क्या पड़ते हैं, इस पर भी क्वेश्चन देखे गए। तो इन्फ्लेशन कहीं पूछा नहीं है, लेकिन क्वेश्चन पेपर में आया है। यही बात मैं आप लोगों को समझाना चाह रहा हूं, ठीक है, कि मौद्रिक नीति पढ़ना है तो उसके पहले इन्फ्लेशन पढ़ना होगा, और जब इन्फ्लेशन पढ़ोगे तो इन्फ्लेशन के सारे पैमाने, सारे, सारे महत्वपूर्ण आयाम हमें डिस्कस करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मौद्रिक नीति में क्या पढ़ा जाता है? मौद्रिक नीति में वही अलग-अलग उपकरण क्या है मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए या फिर आर्थिक वृद्धि को बनाए रखने के लिए, तो उस पर बेस्ड क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। आप लोगों को जानकारी में होगा भी। मॉनेटरी पॉलिसी के अंतर्गत आप C R R, S L R, repo rate, reverse repo rate, ये सारे चीज डिस्कस करते ही हैं और ये सारे शब्द क्वेश्चन में आए हैं, क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं। ठीक है, बैंक रेट वगैरह ये सारे चीज पूछे हुए हैं। बैंकिंग वाला पार्ट अगर हम देखें तो बैंक और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी का डेफिनेशन टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। क्लियर है? और उसमें जो महत्वपूर्ण भाग हमें कवर करना है, अब ये सिलेबस में कहीं नहीं है, ये सिलेबस में कहीं नहीं है, लेकिन हमें कवर करना है क्या कि बैंकिंग क्षेत्र में जो समस्याएं चल रही हैं वो समस्याएं क्या है, उन समस्याओं के पीछे के कारण क्या है, उन समस्याओं से जो विभिन्न समस्याएं अर्थव्यवस्था में व्याप्त हो रहे हैं वो समस्याएं क्या हैं, और उसको दूर करने के लिए या इन समस्याओं के निराकरण हेतु क्या प्रयास किए जा रहे हैं या क्या प्रयास किए गए हैं, और उन प्रयासों का जो प्रयास किए गए हैं और जो प्रयास किए जा रहे हैं उनका क्या परिणाम है, उनसे क्या हम अपेक्षित लक्ष्य तक पहुंच रहे हैं या नहीं, या उसमें वर्तमान में और कुछ हो रहा है कि नहीं, ये हमें पढ़ना पड़ेगा। क्योंकि सिलेबस में जितनी बातें लिखी हुई हैं उसके अलावा उस टॉपिक से रिलेटेड अगर कुछ डायनामिक पार्ट चल रहा है, कुछ करंट में हॉट टॉपिक बना हुआ है, चर्चाओं में है, न्यूज़पेपर में है, न्यूज़ चैनल में है, लोगों के डिस्कशन में है, वाद विवाद का टॉपिक बना हुआ है, तो वो टॉपिक आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसलिए अगली बात जो आपके दिमाग में मैं, मैं डालना चाहता हूं वो ये है कि सिलेबस में जो शब्द लिखे हुए हैं उसके अंतर्निहित कई सारे आयाम हैं, प्लस उस शब्दों से संबंधित अगर कुछ करंट में चल रहा है तो वो भी इंपॉर्टेंट है। और अगर पेपर पांच में नहीं पूछा गया ना तो निबंध में पूछ लेंगे, क्योंकि अगर हम राष्ट्रीय स्तर के निबंधों पर नजर डालें तो सामान्य तौर से एक निबंध अर्थव्यवस्था विषय पर आधारित दिखता है। इस साल जो सबसे लास्ट मेंस हुआ है उसमें हम देखें तो क्रिप्टो करेंसी पर निबंध पूछा गया है। क्यों पूछा गया क्रिप्टो करेंसी पर निबंध? क्योंकि बजट में वित्त मंत्री ने कह दिया था कि हम अपनी डिजिटल करेंसी लेकर आएंगे जिसे डिजी रूपी कहा जाएगा। और क्रिप्टो करेंसी अभी वर्तमान में सबसे ज्वलंत मुद्दा है अर्थव्यवस्था में। क्लियर है? तो अभी क्रिप्टो करेंसी कहां पर है? जहां पर आप मतलब हमारे सिलेबस पेपर पांच के सिलेबस में कहां जुड़ता है? यही बैंकिंग वाले पार्ट में, यही रिजर्व बैंक वाले पार्ट में। अगर हम इसे पढ़ें तो रिजर्व बैंक के बहुत सारे कार्यों में एक कार्य ये है कि वो प्रिंटिंग ऑफ करेंसी करते हैं, नोट छापने का कार्य, मुद्रा का निर्गमन। और ये क्रिप्टो करेंसी एक नई प्रकार की सुधार है हमारे इस करेंसी के सिस्टम में, जो कि एक वर्चुअल करेंसी होगा। वो अभी भी इंपॉर्टेंट है, आने वाले दो चार साल में भी इंपॉर्टेंट होगा। और उसके बाद जब ये लागू हो जाएगा और कुछ सालों बाद जब इसके परिणाम देखे जाएंगे, चाहे वो सकारात्मक हो चाहे नकारात्मक हो, तब भी वो महत्वपूर्ण बन जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। सिलेबस का अगला भाग सार्वजनिक राजस्व। ये पूरा जो पार्ट है सार्वजनिक राजस्व, सार्वजनिक व्यय, सार्वजनिक ऋण और राजकोषीय घाटा की संरचना और अर्थव्यवस्था पर उनके प्रभाव, अगर हम एक शब्द में कहें तो यह पूरा का पूरा भाग राजकोषीय नीति चैप्टर पर आधारित है।
ठीक है, सरकार के कर पर आधार, अब देखो इसमें कर कहीं नहीं लिखा है, टैक्स के बारे में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन सार्वजनिक राजस्व लिखा है, उस सार्वजनिक राजस्व के अंतर्गत कर आ जाएगा। अब कर अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, उसे खोल कर नहीं रखा गया है, लेकिन सार्वजनिक राजस्व लिखा है, उसके अंदर कर आएगा। कर बहुत बड़ा टॉपिक, कर का मतलब क्या होता है, कर के उद्देश्य क्या होते हैं, कितने प्रकार के कर होते हैं, प्रगामी, प्रतिगामी और समानुपाती कर क्या होते हैं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कर क्या होते हैं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष करों के मध्य अंतर क्या होता है, विभिन्न प्रकार के जो कर होते हैं उनके प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष के क्या विशेषताएं हैं। अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत फिर एक आ जाता है GST, goods and service tax, और एक गुड्स एंड सर्विस टैक्स अपने आप में बहुत बड़ा मामला है। GST, goods and service tax होता क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, इससे क्या अनुमानित लाभ है, इसे लाने के पीछे का कारण क्या था, जब इसे लाया गया तो संविधान में क्या संशोधन किए गए, जब इसे लाया गया तब देश के राजनीति में क्या भूचाल आया था, जब इसे लाया गया तो किन करों को शामिल किया गया या फिर किसे बाहर रखा गया, इसे लाने के बाद कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना हम कर रहे हैं, उन चुनौतियों के समाधान के लिए क्या किया जा रहा है, जीएसटी परिषद क्या है, जीएसटी परिषद की संरचना क्या है, जीएसटी परिषद के उद्देश्य क्या हैं, ये सारा जीएसटी का पैमाना हो गया। कहीं लिखा है? नहीं, लेकिन कहां से हमें ये कनेक्ट कर पाए? पहले तो क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है, दूसरा सिलेबस में सार्वजनिक राजस्व के अंतर्गत हम उसे कनेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है? मुझे उम्मीद है कि मैं अपने बात आप तक पहुंचा पा रहा हूं, अपनी सोच आपकी सोच तक पहुंचा पा रहा हूं। उसके अलावा भी, अगर इसके अलावा भी किसी प्रकार का कोई प्रश्न या डाउट, संशय आपके मन में हो तो निसंकोच बेहिचक आप पूछेंगे ज़रूर। और जब आप पूछेंगे, आप अपने सारे डाउट जब क्लियर कर लेंगे, तभी सही मायने पर ये जो वीडियो बनाने वाला प्रोग्राम है, ये जो मार्गदर्शन देने वाला मेहनत है, एफर्ट है, वो जस्टिफाई हो पाएगा या फिर उसका कुछ लाभ मिलेगा। सही बात है ना, मेहनत कर दिए, लाभ ही नहीं मिला तो प्रच्छन्न बेरोजगारी हो गई ना। तो मेहनत कर रहे हैं आप, समझना है तो पूछो, क्योंकि आप पूछोगे आपके डाउट क्लियर होंगे, तभी ये मेहनत का परिणाम मिलेगा और तब ये प्रच्छन्न बेरोजगारी नहीं होगी, अच्छी वाली बेरोजगारी होगी। ठीक है, राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा होता क्या है, उसके प्रभाव क्या होते हैं, राजकोषीय घाटा को नियंत्रित रखने के लिए एफआरबीएम एक्ट क्या है और एनके सिंह की क्या कमेटी कहती है, उसके क्या रिकमेंडेशन है, उस रिकमेंडेशन को कैसे हम पूरा नहीं कर पा रहे हैं, उसके पीछे क्या कारण है, उसको लेकर और कौन सा पैनल बैठाया जा रहा है, ये सारा चीज़ राजकोषीय घाटा के अंतर्गत आएगा। यहाँ पर कहीं पर भी वित्त आयोग के बारे में नहीं लिखा हुआ है, फाइनेंशियल या फाइनेंस कमीशन के बारे में नहीं लिखा हुआ है, जिसका उल्लेख आर्टिकल 280 पर है, लेकिन क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। कभी डायरेक्ट फाइनेंस कमीशन लेकर पूछ दिया गया है, कभी नाम देकर पूछा गया है कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन, और अब तो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन भी आ गया है। और कई बार तो केंद्र और राज्य के बीच में राजस्व के बंटवारा आधारित थीम लेकर क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन उस टाइम पर भी हमें क्या ध्यान रखना है, वित्त आयोग क्या रिकमेंडेशन दे रहा है, रिकमेंडेशन देने के आधार क्या है, केंद्र से राज्य के बीच कितना बटेगा, राज्यों के मध्य कितना बटेगा और किन किन आधारों पर राज्यों के मध्य बटेगा, और जब ये बंटवारा होगा तब भारतीय संघवाद किस प्रकार से प्रभावित होगा या उसके सामने क्या चुनौती आएगी, इन सारे चीजों को भी डिस्कस किया जाएगा। वैसे तो पॉलिटी का पार्ट है, लेकिन थोड़ा बहुत तो यहाँ पर भी छूकर निकलना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर एक टॉपिक मैंने कहा था कि बाद में हम डिस्कस करेंगे, निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्रों के, तो public private partnership investment model पर आधारित ये शब्द लिखे हुए हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको इंग्लिश में changes in the role of public and private sectors and their shares in total plan. ठीक, तो मोटे मोटे तौर से ऐसा इन्वेस्टमेंट मॉडल नहीं दिया हुआ है। जब हम indian economy सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उसमें एक इन्वेस्टमेंट मॉडल वाला भाग आता है, उसमें अलग-अलग प्रकार के मॉडल होते हैं और उसी मॉडल के अंतर्गत एक मॉडल है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। ऐसा स्पेशली हम मेंशन तो नहीं किया हुआ है, लेकिन जो बात कही गई है वो बात उसी से ही रिलेटेड है। कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं, आठ दस लाइन तैयार करना है, कुछ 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 फैक्ट ढूंढ ढूंढ के लिख लेना है, किसी भी थीम में पूछे वही कंटेंट जाके छाप देना है। तो ये जो ऊपर का दो टॉपिक है ना, ये बहुत ज़्यादा ऐसा बड़ा कंसेप्चुअल है नहीं, लेकिन ये बात भी सत्य है कि उसका कंटेंट अच्छा वाला कहाँ से खोजें, ये मन में चिंता होती है। मत करो चिंता, एक दिन बैठो, दो घंटे टाइम लगेगा, दोनों टॉपिक को ऐसे नेट में सर्च करो, उसके आठ दस पॉइंट निकल जाएंगे, कुछ फैक्ट्स आ जाएंगे, फैक्ट्स लिखोगे मार्क्स अच्छे मिलेंगे, एक जगह पर लिख कर रख लो, समय समय पर आप उसे याद करते रहो, रटते रहो और एग्जाम से पहले थोड़ा सा गो थ्रू कर लो, जाके लिख दो। और वैसे भी क्वेश्चन कम आते हैं वहां से, तो बहुत बड़ा मामला नहीं है। तो मोटे-मोटे तौर से indian economy का जो सिलेबस है वह नेशनल इनकम टॉपिक पर केंद्रित है, वह राजकोषीय नीति या फिस्कल पॉलिसी पर केंद्रित है, वह मुद्रा मुद्रास्फीति, एक बार मुद्रा आपूर्ति के विभिन्न दृष्टिकोण पूछा गया था, M one, M two, M three, M syllabus में नहीं है लेकिन पूछा गया था। और फिर उसके बाद Banking and non banking financial companies. यहाँ पर मुद्रास्फीति के बाद जो शब्द मैं भूल गया था वह है मौद्रिक नीति, मॉनेटरी पॉलिसी। फिर पांचवा, भुगतान का संतुलन। सर ये तो सिलेबस में कहीं नहीं था, लेकिन बच्चों जब आर्थिक सुधार पढ़ोगे तो आर्थिक सुधार पढ़ने से पहले, उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार को पढ़ने से पहले भुगतान के संतुलन को समझना होगा, क्योंकि भुगतान के संतुलन के संकट ने ही तुरंत ये एलपीजी रिफॉर्म लाया था, या एलपीजी रिफॉर्म के लिए जो तात्कालिक कारण था वो भुगतान के संतुलन का संकट था। तो इसलिए आर्थिक सुधार या इकोनॉमिक रिफॉर्म पढ़ने के लिए बैलेंस ऑफ पेमेंट, भुगतान का संतुलन पढ़ना होगा। ठीक है, फिर उसके बाद गरीबी एवं बेरोजगारी। ठीक, अब देखिए जो आप लोग राजकोषीय नीति में जब राजस्व व्यय पढ़ेंगे तो राजस्व व्यय में आप लोग विनिवेश के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, और ये करंट का मुद्दा है। तो जो मैंने कहा कि जो स्टैटिक पार्ट लिखे हुए हैं उन स्टैटिक पार्ट के जो वर्तमान में या करंट में जो कुछ मुद्दे चल रहे हैं उन मुद्दों को भी कवर करना है साथ में। डिसइन्वेस्टमेंट उसका एक एग्जाम्पल है, क्रिप्टो करेंसी एक एग्जाम्पल है, ठीक है, जीएसटी एक एग्जाम्पल है, ये सारे पार्ट आपको कवर करने हैं। ठीक, तो अगर आप इतने सिलेबस, मतलब सिलेबस में जो लिखा हुआ है, लेकिन उसके बाद जब हम ऐसे निचोड़ निकालते हैं ये छह पार्ट, इन छह पार्ट को जब आप कवर कर लें अच्छे से, सारे डायमेंशन आप इसे कवर कर लें, तब लगभग लगभग जितने भी क्वेश्चन आएंगे उसके 95% क्वेश्चन आप कवर कर लेंगे। ठीक, सिलेबस डिस्कशन समाप्त, आगे की कार्रवाई बढ़ाते हैं। उत्तर लेखन हेतु महत्वपूर्ण बिंदु हैं, important points for answer writing, specially Indian economy के लिए। बहुत सारी बातें आप बाकी विषयों में भी लागू कर सकते हैं, लेकिन indian economy के लिए तो ये लागू होगा ही। जब भी आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करें, देखिए ये तो मेंस के एग्जाम के दिन तो आप फॉलो करेंगे ही, लेकिन उस दिन इतना ना तो दिमाग शांत होता है, ना तो हाथ पांव इतने शांत होते हैं, ना मन उतना शांत होता है। तो डायरेक्ट उसी दिन हम ये सारी चीज़ लिख लेंगे, अचानक से ब्रह्म ज्ञान हो जाएगा या जीवन में कोई जादू आएगा और हाथ फेर के अचानक से हमारी बुद्धि एकदम बढ़ा देगा, तो भाई ऐसा सोचना थोड़ा सा ठीक नहीं। तो इसलिए हम डायरेक्ट उस दिन अप्लाई करेंगे ऐसा सोच के इंतजार नहीं करना है। हमें क्या करना है, पहले से इन सारी चीज़ों को पढ़ के, लिख के, अप्लाई करके अपने हैबिट में फिट कर लेना है, अर्थात आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना है। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस इन्हीं बिंदुओं पर करना है। सबसे पहले जब भी कोई क्वेश्चन आप पढ़ें, पहली बात जो आपके दिमाग में आनी चाहिए वो उसके कंटेंट को लेकर आनी चाहिए, जो कंटेंट आप लिख रहे हैं। कंटेंट हमेशा एक्यूरेट होगा। सर ये तो पता है, गलत लिखेंगे तो नंबर कहां से मिलेगा। ध्यान रखो बच्चों, आगे बढ़ा रहा हूं। सबसे पहले आप क्वेश्चन जब पढ़ें तो उस क्वेश्चन में जो भी पूछा गया है आप थोड़ा सा सांस लेकर 2-3 सेकंड एक बार क्रॉस चेक कर लें कि जो कंटेंट आपके दिमाग में तुरंत आया वो कंटेंट क्या सही है इस क्वेश्चन के लिए। जवाब आता हाँ तो आगे बढ़िए। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम क्वेश्चन पढ़ के जो सोचते हैं अच्छा ये पूछ रहा है और लिखने लगते हैं, बाद में समझ अरे यार ये तो नहीं, दूसरा ही पूछ रहा था, तो ऐसी गलती ना हो। तो जब भी आप क्वेश्चन पढ़ें तो सबसे पहले कंटेंट के बारे में विचार करें कि इसका एक्यूरेट कंटेंट क्या होगा। मिल गया, ठीक बात। उसके बाद दूसरा चीज अप्लाई करना है। करेक्ट एंड प्रिसाइज कंटेंट आपको मिल गया, थोड़ा सा इसे बीच में ले आते हैं। अगला जो बात ध्यान में रखना है कि जब आप आंसर लिखें तो आपका आंसर टू द पॉइंट होना चाहिए। और हमसे क्या गलती होती है, जो पूछा गया है जितना हमको पता है हम सब लिख देंगे, सब बता देंगे। क्यों कंजूसी करें, इतनी मेहनत से हम सारी चीज़ों को पढ़े हैं, इतनी मेहनत से हम लोगों ने इनका नोट बनाया है, इतनी मेहनत से हम लोगों ने इन सारी चीज़ों को रिवाइज किया है, अब मौका मिला है तो क्यों ना हम सारा चीज़ निकाल कर उसमें रख दें। तो इस तरह से इमोशनली होकर नहीं चलना है, जो पूछा है वही लिखना है, जितना पता है वो लिखना है, ऐसा समझ रहे होंगे अंतर, ऐसा नहीं करना है। तो टू द पॉइंट आपका आंसर होना चाहिए, ना बाहर ना अंदर, जितना पूछा ना उससे कम ना ज्यादा, उतना आपको बताना है। तो पहला तो कंटेंट आपका प्रिसाइज होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए, और दूसरा क्या होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। ठीक, यहां से फिर आगे बढ़े, तब कौन सी बात आपके मतलब करेक्ट और प्रिसाइज मिल गया आपका आंसर। अब अगली बात टू द पॉइंट भी आप समझ गए। तीसरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है, आंसर लिखते समय आप जितने भी पॉइंट्स लिख रहे हैं उन सारे पॉइंट्स का सीक्वेंस सबसे अच्छा होना चाहिए। मान लो आप 5 पॉइंट लिख रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट सबसे पहले आएगा, उससे लीस्ट इंपॉर्टेंट वाला उसके बाद आएगा, और सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट वाला सबसे आखिरी में आएगा। अर्थात इंपॉर्टेंस के प्रायोरिटीज पर आपके पॉइंट्स का सीक्वेंस बनना चाहिए आपके आंसर में।
क्लियर है? कभी भी लिस्ट इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट पहले नहीं आना चाहिए आंसर में, आपका प्रभाव अच्छा नहीं बनेगा और एग्जामिनर आगे हो सकता है कि पढ़े ही ना, बोले अरे ये तो फालतू बात है, मेन पॉइंट तो लिख ही नहीं रहा है, और ऐसे काट के आगे बढ़ जाए। तो रिस्क क्यों लेना भाई, ठीक है। तो करेक्ट एंड प्रिसाइज, ये प्रैक्टिस करते समय बता रहा हूँ, प्रैक्टिस करते करते हैबिट बना लोगे, मेंस के दिन ऑटोमेटिकली हो जाएगा। जब भी क्वेश्चन आप इकोनॉमी का लिखे मेंस के लिए घर में बैठ के, तो पहले क्वेश्चन पढ़ते हुए इसका करेक्ट एंड प्रिसाइज कंटेंट क्या है वो आप डिसाइड कर लें, फिर उसको टू द पॉइंट कैसे लिखना है वो डिसाइड कर लें, फिर जितने पॉइंट लिखने वाले हैं उसका सीक्वेंस आप डिसाइड कर लें, ठीक। फिर उसके बाद दूसरे पिलर में चलो। दूसरा पिलर क्या है? भाषा या लैंग्वेज। कई सारे विद्वान ऐसा बताए होंगे आपको कि जब इकोनॉमी का पेपर लिखो तो पढ़कर ऐसे लगे कि किसी अर्थशास्त्री ने लिखा है, भूगोल का पेपर लिखो तो ऐसा लगे कि किसी ज्योग्राफर ने लिखा है, इतिहास का लिखो तो ऐसा लगे कि फलाना फलाना ने लिखा, ठीक। बट बच्चों ध्यान से, ये जो आप एग्जाम दे रहे हैं ये आरबीआई में नौकरी पाने का नहीं है या किसी इकोनॉमी के क्षेत्र में कोई एग्जाम आप नहीं दे रहे हैं, इसलिए, इसलिए ऐसी सारे बातों से परहेज करें। आपके पेपर एक अच्छे स्टैंडर्ड लैंग्वेज के होने चाहिए बेशक। आपके पेपर को पढ़कर कभी भी ये फील नहीं आना चाहिए कि एक डिप्टी कलेक्टर बनने वाले मानसिकता या परिपक्वता वाले व्यक्ति ने ये ऐसे ऐसे शब्द लिखे हैं या ऐसे वाक्यों का निर्माण किया है या ऐसे शब्दों का चयन किया है। ऐसे भाव नहीं आना चाहिए, वो जस्टिफाई होना चाहिए, स्टैंडर्ड होना चाहिए। आसान शब्दों में कहूं तो एनसीईआरटी के स्तर का लैंग्वेज आपका होना चाहिए, वैसे शब्द होने चाहिए, वैसे वोकेबलरी होने चाहिए, वैसे स्टेटमेंट फॉर्मेशन होना चाहिए, वो आपको मेंटेन करके चलना होगा। लेकिन कभी भी इसे क्लिष्ट करने की कोशिश ना करें। कभी भी आप इकोनॉमी के पेपर को इकोनॉमिस्ट लेवल का मैं लिख दूं, ऐसे करूंगा तो नंबर मिल जाएगा, ऐसे सोचकर ना तो अपने आप को परेशान करें और ना किसी की बात को सुनकर आप इसका पालन करें। आपके पेपर चेक किए जा रहे हैं, ये बात ध्यान में रखकर कि एक सिविल सेवा अभ्यर्थी का पेपर है, इसको, इसको अगर ये पार हो जाएगा तो किसी प्रशासनिक पद पर बैठेगा, कोई इतिहासकार बन जाएगा, आरबीआई का गवर्नर बन जाएगा, इसलिए चेक नहीं किया जा रहा है। तो इसलिए उन मापदंडों पर तो ये आपके पेपर नहीं देखे जाते। स्टैंडर्ड होना चाहिए, देखिए, है ना। तो क्लिष्ट नहीं करना है, लेकिन एक अच्छे स्तर का भाषा, शब्द, वाक्यों का निर्माण करना चाहिए। इस बात को आप फॉलो करते हुए आगे बढ़ेंगे। और बात वही आती है ना सर, ये सारा चीज़ हम तो मैंने बता दिया एनसीईआरटी या न्यूज़पेपर में, अच्छे न्यूज़पेपर में जिस तरह का फॉर्मेट होता है, लैंग्वेज का, भाषा का जो स्तर होता है, उस स्तर को आप पालन करके आगे बढ़ें। स्टैंडर्ड होना चाहिए, समझने के लिए सरल भी होना चाहिए। अब मान लो आप एकदम इकोनॉमिक्स लेवल का आंसर लिख लेते हैं, ठीक है, अब जो आपका पेपर चेक कर रहे हैं, वैसे तो वो सभी विषयों में विद्वान होते हैं, लेकिन मान लो कि इकोनॉमी उनका मज़ेदार विषय नहीं है और आप एकदम अर्थशास्त्री स्तर का पेपर लिख कर आए हैं और अर्थव्यवस्था में उनकी कोई विशेष रुचि है नहीं, तो उससे होगा क्या कि आपका पेपर उन्हें शायद समझ में ना आए और ऐसे में नुकसान किसका, उनका कि आपका? बेशक आपका, क्योंकि अगर उन्हें समझ ना आएगा तो नंबर तो कम ही मिलेंगे ना, क्योंकि उनके दृष्टिकोण से तो गलत हो सकता है। अब कौन पेपर चेक करता है, क्या करता है, कितने बार होता है, उन सारे विचारों पर हम नहीं जा रहे हैं, उन सारे बातों में नहीं जा रहे हैं। बस मैं क्या बता रहा हूँ, पेपर का स्तर अच्छा होना चाहिए, साथ ही साथ सरल होना चाहिए। इकोनॉमी का पेपर अगर कोई इतिहास के पृष्ठभूमि वाला व्यक्ति चेक करे तो भी उसे समझ में आना चाहिए, कुछ राजनीति शास्त्र के पृष्ठभूमि वाले व्यक्ति चेक करें तो उन्हें भी समझ में आना चाहिए। तो स्तर भी होना चाहिए और सरल भी होना चाहिए। ये दूसरी बात आपको भाषा को लेकर समझनी चाहिए। तो दो पिलर हो गए, पहला तो कंटेंट को लेकर और दूसरा हो गया लैंग्वेज को लेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं प्रेजेंटेशन को लेकर, प्रस्तुतिकरण। ये तीसरा पिलर है जिस पर आपको ध्यान रखना है आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते समय कि आप अपनी बातों को, आप अपने उत्तर को किस तरह से प्रस्तुत कर रहे हैं सामने वाले के सामने, प्रेजेंटेबल कैसे है, ये रोचक कैसा है, लुभावना कैसा है, आकर्षण कैसा है, ये सारी बात इस प्रेजेंटेशन के अंदर आएगा। इसमें आप क्या-क्या बातें कवर कर सकते हैं कि भाई कोई भी क्वेश्चन पढ़ने के बाद पैराग्राफ में लिखना है कि पॉइंट में लिखना है, ये आप डिसाइड करेंगे। सर पैराग्राफ पैराग्राफ में लिखने से ज़्यादा नंबर मिलता है क्या? नहीं नहीं सर, फलाना तो बोल रहा था पॉइंट पॉइंट में लिखने से ज़्यादा नंबर मिलता है। दोनों बातें सही हो सकती हैं। पैराग्राफ में लिखना है कि पॉइंट में लिखना है, ऐसा CGPSC ने कहीं भी इंस्ट्रक्शंस में नहीं बताया। वो हमको डिसाइड करना होता है क्वेश्चन पढ़ के कि इस क्वेश्चन को बेहतर तरीके से पॉइंट में समझाया जा सकता है, लिखा जा सकता है, या पैराग्राफ में लिखा या समझाया जा सकता है। तो पहले से आपको डिसाइड करके नहीं चलना है, क्वेश्चन देखकर डिसाइड करना है कि ज्यादा बेटर तरीका क्या होगा, पैराग्राफ में आंसर लिखना या पॉइंट में आंसर लिखना। और कुछ क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं जिसे पढ़ते ही ये पहले ही पक्का हो जाता है कि पॉइंट में ही लिखना है। जैसे कारण बताओ, चार पांच कारण, पॉइंट्स में कारण लिखना है। महत्व बताओ, सिग्निफिकेंस क्या है, रिलेवेंसी क्या है, समस्याएं क्या क्या थी, समाधान क्या क्या है। तो जहां पर मात्रा संबंधित बात होगी उन मात्राओं को तो आप पॉइंट्स पर ही लिखेंगे। जहां पर कंसेप्ट की बात होगी, डेफिनेशन की बात होगी, वहां पर तो आपको पैराग्राफ में लिखना है। जहां पर अंतर की बात होगी कि इसके इसके बीच में अंतर बताओ, वहां पर आपको कॉलम बनाना होगा। तीन कॉलम बनाएंगे, जीडीपी और जीएनपी के बीच में अंतर, तीन कॉलम। पहला जो कॉलम होगा वो आधार का होगा कि किन किन आधारों पर अंतर है, और बाकी दो कॉलम, एक तरफ जीडीपी एक तरफ जीएनपी। पांच पॉइंट लिख दीजिए, खड़ाक से आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे। ठीक, जब आप आंसर लिखें तो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को अंडरलाइन भी करें।
मान लेते हैं कि मैं पेपर चेक कर रहा हूं, आपका पेपर आया और दिन भर पेपर चेक कर रहा हूं, रात के साढ़े ग्यारह बज गए हैं और आपका पेपर अंतिम पेपर है जिसे चेक करने के बाद अब मैं जा रहा हूं आराम करने सोने, और आपका पेपर दिखा, उसमें बहुत सारे शब्द हैं, अब सही आंसर खोजने के लिए मुझे सब पढ़ना पड़ेगा, तो थोड़ा सा ये क्या है मेरे लिए हेक्टिक टाइप का काम लग रहा है। ठीक, अगर आप जिन्होंने आंसर लिखा है अगर इसे थोड़ा सा सरल कर दें तो मेरे लिए अच्छा होगा। आप क्या जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड हैं, जो पूरे पैराग्राफ या पूरे स्टेटमेंट का जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है, जो उस पूरे पैराग्राफ या पूरे स्टेटमेंट की आत्मा है, उसे आप अंडरलाइन करते हैं। तो जैसे ही मैंने आपका पेपर दिखा, बहुत सारे शब्दों को पढ़ने का भी एक विकल्प है और सिर्फ महत्वपूर्ण बिंदुओं को पढ़ने का भी एक विकल्प है, और सिर्फ महत्वपूर्ण बिंदुओं को पढ़कर मैं ये डिसाइड कर सकता हूं कि आपने आंसर अच्छे लिखे हैं, सही लिखे हैं या नहीं। जल्दी भी चेक हो जाएगा, पॉजिटिव एनर्जी भी आएगा कि हाँ भाई देखो जल्दी से बढ़िया अच्छा सुंदर पेपर दिख रहा है, चेक करना बहुत आसान हो रहा है, तो इससे मार्क्स आपको ज़्यादा मिल सकते हैं। साथ ही साथ कुछ अगर बीच-बीच में थोड़ी बहुत गलती होगी तो नज़र में शायद ना आए, इसलिए इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को क्या करना है, अंडरलाइन करना है। तीसरी बात, Flow chart, arrow diagram, graph, इन सब का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। लेकिन बस एक चीज ध्यान में रखना, कई बार क्या होता है ना, छात्र ऐसा मान लेते हैं कि ऐसा करने से, फ्लो चार्ट बनाने से, ऐसे हर चीज में ऐसे एरो डायग्राम बनाने से, ऐसा करने से हमें नंबर तो अच्छा मिल जाएगा, ऐसे ही करना चाहिए। हो सकता है मिल जाए, लेकिन ये आपके प्रायोरिटी पर आखिरी में होना चाहिए। पहले तो आप कंटेंट सही पर नि-, निष्कर्ष निकाल लें, भाषा पर पकड़ बना लें, उसके बाद आता है प्रेजेंटेशन। और जब भी आप फ्लो चार्ट या एरो डायग्राम या ग्राफ बनाएं तो बनाने के पीछे सबसे पहला एक सवाल अपने मन से पूछें कि क्या ये इससे अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। अगर जवाब बताएं हाँ तो लिख लीजिए। या कई बार बहुत सारी बातें लिखनी है लेकिन शब्द सीमा बहुत ही कम है, उस समय पर हम फ्लो चार्ट, एरो डायग्राम बना सकते हैं। ज़्यादा दिमाग उस टाइम नहीं लगाना है। बहुत सारा शब्द है कि ये हुआ, ये राजा के बाद वो राजा आया, अब बोलें सर इकोनॉमी के में कहाँ राजा, ये जनरल एग्जाम्पल है। इकोनॉमी में ले लेते हैं, प्रोडक्शन होगा, एम्प्लॉयमेंट होगा, लिविंग स्टैंडर्ड्स बेटर होंगे, मार्केट में डिमांड होगा, प्रॉफिट होगा, प्रोडक्शन फिर बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, ये सारी चीज़ों को लिखोगे बहुत सारा शब्द लगेगा। एरो डायग्राम से प्रोडक्शन बढ़ा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ, ऐसे एरो करते करके आप आंसर लिख सकते हैं। लेकिन आखिरी में ये प्रायोरिटी पर आखिरी में होना चाहिए, ठीक है।
ज़बरदस्ती का नहीं डालना है कि नहीं ऐसा करने से किसी ने बताया था कि ऐसा डायग्राम फ्लो चार्ट ऐसा बना देने से नंबर मिलता है तो हर जगह घुसा रहे हो जहाँ पे ज़रूरी नहीं है। हाँ, ज्योग्राफी के सब्जेक्ट के लिए तो डायग्राम तो मस्ट है, ज्योग्राफी और साइंस के लिए तो डायग्राम तो मस्ट है, लेकिन बाकी विषयों में थोड़ा सोच समझ के चलना है, ठीक है। ज़बरदस्ती का नहीं डालना है, कोई भी चीज़ ज़बरदस्ती की अच्छी नहीं लगती, ठीक है। तो ये तीन पिलर्स हैं आंसर राइटिंग करते समय आपको ध्यान में रखना है। पहला कंटेंट, दूसरा लैंग्वेज और तीसरा प्रेजेंटेशन, प्रस्तुतिकरण, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है, चलिए अब हम प्रीवियस ईयर के कुछ पेपर पर डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। दो हज़ार दो साल का देख लेते हैं, 2018, 19, 20 का भी देख लेते हैं। चलिए समझते हैं। दो अंक के में क्वेश्चन पूछा गया है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत किन किन सेवाओं को सम्मिलित किया गया है। देखिए राष्ट्रीय आय आया और राष्ट्रीय आय जब आप पढ़ेंगे तो उसमें एक आप पढ़ेंगे पक्ष, डिमांड साइड और सप्लाई साइड। सप्लाई साइड को ही सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी कहते हैं, जिसमें उत्पादन पक्षों की बात होती है। अब ये उत्पादन पक्षों की बात अर्थात प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, जिसे आप कृषि, उद्योग और सेवा क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं। तो सेवा क्षेत्र के अंदर कौन-कौन से पार्ट आते हैं, कौन-कौन से आर्थिक गतिविधियों को रखा जाता है, उसका उल्लेख बस कर दो, दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है, बस इतना सिंपल। चलिए, तो वही नेशनल इनकम पार्ट से उदारीकरण से आप क्या समझते हैं, what do you mean by liberalisation. ये आपका कौन सा पार्ट हो गया, इकोनॉमिक रिफॉर्म है। मैंने कहा था ना इकोनॉमिक रिफॉर्म अगर आप देखें तो स्वतंत्रता के बाद लिए गए सभी निर्णय इकोनॉमिक रिफॉर्म के अंदर आते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर इंपॉर्टेंट वाला समझना है तो एलपीजी रिफॉर्म आएगा, और एलपीजी रिफॉर्म का एल अर्थात उदारीकरण, लिबरलाइजेशन पर क्वेश्चन पूछा गया है। सस्ती मुद्रा नीति का आशय क्या है, what do you mean by cheap money policy. Monetary policy syllabus में लिखा हुआ है, लेकिन चीप मनी पॉलिसी किससे रिलेटेड है, इन्फ्लेशन से, ठीक है। सस्ती मुद्रा या मौद्रिक नीति अर्थात मुद्रा आपूर्ति को बढ़ा देना, एक्सपांशनरी मॉनेटरी पॉलिसी करना, अर्थात कम ब्याज दर कर देना, रेपो रेट कम कर देना, ताकि कम ब्याज दरों पर ज़्यादा मनी सप्लाई या अर्थात लोग ज़्यादा उधार ले लें, मार्केट में डिमांड इससे बढ़ेगा, ठीक है। तो वो इन्फ्लेशन से कनेक्टेड है, और यहाँ पर ये जो monetary policy, cheap monetary policy inflation से रिलेटेड है। दो दो नंबर में है, बस डेफिनेशन के फॉर्म में इसको लेकर आगे बढ़ना होगा। वही बातें, कंटेंट, लैंग्वेज और प्रेजेंटेशन। नीति आयोग पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नीति आयोग तो कहीं सिलेबस में था नहीं सर, फिर तो भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म में भी नीति आयोग आएगा। प्लानिंग कमीशन हटा तो नीति आयोग की इंपॉर्टेंस बन गई।
ठीक है, फाइनेंस कमीशन पढ़ोगे तो भी नीति आयोग पढ़ना पड़ेगा। केंद्र राज्य के बीच में संबंधों को जब पढ़ोगे तो भी नीति आयोग पढ़ना पड़ेगा। तो नीति आयोग को तो बहुत सारे जगहों पर पढ़ना पड़ता है, तो ये तो इंपॉर्टेंट पार्ट ही है, सिलेबस में कहीं नहीं लिखा हुआ है लेकिन पढ़ना पड़ेगा। कहाँ कहाँ पढ़ सकते हैं? अभी जैसे मैंने बताया, जब आप इकोनॉमिक रिफॉर्म पढ़ेंगे वहां पर नीति आयोग पढ़ेंगे, क्योंकि economic reform related to planning, planning related to planning commission and abolition of planning commission मतलब कमिंग ऑफ नीति आयोग। ठीक, अब पूछा गया है कई बार क्वेश्चन, दो दो नंबर के क्वेश्चन है, सिंपल सिंपल लाइन से लेकर चलना है। चार अंक में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में अंतर बताएं। दो तरीका है, पहला कि पहले आप रेपो रेट ऐसे हेडिंग डालें, सब हेडिंग, और उसके बाद रेपो रेट लिख के खत्म कर दें। फिर उसके बाद रिवर्स रेपो रेट ऐसे आप लिखें और उसके बाद आप लिखकर खत्म कर दें। एक तरीका क्या है, कॉलम बनाए तीन, जो भी मैंने बताया, एक तरफ रेपो रेट, एक तरफ रिवर्स रेपो रेट और एक तरफ अंतर का आधार। ठीक, सबसे पहले आधार पर क्या लिखेंगे, डेफिनेशन। तो आप डेफिनेशन लिखेंगे कि कौन किसको किस ब्याज दर पर देता है। फिर उसके बाद इसका प्रभाव या उपयोग बताएंगे, ठीक है, कि दोनों को बढ़ाने से या दोनों को घटाने से क्या होगा। ठीक, तीसरा पॉइंट भी आप लिख सकते हैं कि वर्तमान में इनके दर क्या है। ये वाला तरीका ज्यादा मार्क्स निकालेगा, जो ये पॉइंट में आपने लिखा, जो आप कॉलम बना के लिखा आप लोगों, ठीक है। बेरोजगारी दर की गणना किस प्रकार की जाती है? मैं बता, बेरोजगारी का माप आपके सिलेबस में दिया हुआ। भारत में वर्तमान में बेरोजगारी दर कितनी है? अब छत्तीसगढ़ का तो आप लोग रोज देख रहे हैं, हर महीने आप देख रहे हैं, ट्विटर में आ रहा है, फेसबुक में आ रहा है, 0.7 हो गया, 0.4 हो गया। तो भारत का भी याद रखना है। और गणना तीन चार प्रकार से की जाती है, उन सभी का आप ऐसे अलग-अलग मेंशन कर लेंगे। ठीक, यहाँ पर आप पैराग्राफ पैराग्राफ पॉइंट बना के लिखेंगे, अर्थात पहला तरीका, दूसरा तरीका और तीसरा तरीका। कई बार छात्र यह सब पूछते हैं कि सर जब हम आंसर लिखते हैं तो क्या हम सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शब्द लिख के कॉमा बना बना के बढ़ सकते हैं? बिल्कुल बढ़ सकते हो, जरूरी नहीं है कि आप हैं, दर्शाता है, बताता है, ऐसा सब मेंशन करके चलें। केंद्र सरकार के गैर कर राजस्व के स्रोत कहाँ के कौन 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 से हैं? वही सार्वजनिक व्यय पर, या जब आप बजट में देखेंगे, ठीक है, सार्वजनिक राजस्व में, तब राजस्व प्राप्ति और राजस्व प्राप्ति के अंतर्गत टैक्स एंड नॉन टैक्स, और इसी नॉन टैक्स के विभिन्न कंपोनेंट आपसे पूछे गए। ठीक, आंकड़े लिखना क्या जरूरी है? अंदाजन होगा तो लिख लो, रट, रटना नहीं है, और ये सारी चीजों को रटना भी थोड़ा सा तार्किक नहीं है। ठीक है, सार्वजनिक व्यय में वृद्धि के प्रमुख कारणों पर चर्चा कीजिए। ठीक, अब इसमें जब आप कारण लिखेंगे दो तरह से लिखेंगे, एक वर्तमान में जो कारण बने हैं वो, और एक ऐसे कारण जो दीर्घकाल से चले आ रहे हैं, दीर्घकालिक कारण। ठीक, तो वर्तमान कारण में आप प्रेजेंट का बात लेकर आएंगे, कोविड हुआ, लॉकडाउन हुआ, लोग गरीब हो गए, सरकार को खर्च करना पड़ रहा है, सरकार कर में छूट दे रही है, खर्चा ज़्यादा करना पड़ रहा है, उधार ज़्यादा हो रहा है। वो दीर्घकालिक कारण में कि भाई लंबे समय से सरकार ऐसा कर्ज लेकर आई है, ऐसा सरकार कर रही है, इसलिए यहाँ पर वृद्धि हो रही है। ठीक है, भारत सरकार के गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम का मूल्यांकन करें। ठीक, वो मैंने आपको बता दिया, कुछ ऐसे स्कीम होंगे जो रिसेंट में आए होंगे, हाल ही में आए होंगे, ठीक, और कुछ ऐसे होंगे जो कुछ दशकों पहले आए होंगे, अर्थात पुराने होंगे। ठीक, तो इस तरह से भी आप स्कीम्स को मेंशन कर सकते हैं। चलिए, राष्ट्रीय आय को परिभाषित करिए। देखिए फिर से 2019 में ये क्वेश्चन पूछ लिया गया, नेशनल इनकम से एक क्वेश्चन दिख रहा है। फिर जब आप नेशनल इनकम पढ़ते हैं और राजकोषीय नीति तक आते हैं तो इनके बीच का एक ग-, इनके बीच एक जोड़ बनाता है आर्थिक वृद्धि एवं विकास, इकोनॉमिक ग्रोथ एवं इकोनॉमिक डेवलपमेंट। विकास क्या होता है और उसी विकास के अंतर्गत एक आता है सतत विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सिलेबस में नहीं है लेकिन इकोनॉमी में पढ़ा, जब पढ़ा जाएगा तो आर्थिक विकास पढ़ा जाएगा। देखिए यहाँ पर डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट पूछा गया है, सिलेबस में मेंशन नहीं है, लेकिन बेरोजगारी पढ़ेंगे तो ये पढ़ना ही पड़ता है। ठीक है, विनिवेश से आप क्या समझते हैं, what do you mean by disinvestment, syllabus में नहीं है लेकिन राजकोषीय नीति पे रा-, सार्वजनिक व्यय लिखा हुआ है और सार्वजनिक व्यय जब आप पढ़ेंगे तो विनिवेश पढ़ेंगे और इसका एग्जाम में पूछे जाने की संभावना ज़्यादा क्यों, क्योंकि ये अभी बहुत ज़्यादा सुर्खियों में रहता है। सरकार अपने शेयरों को बेच रही है निजी क्षेत्रों में, उस थीम पर बेस्ड ये <clears throat> topic हमेशा न्यूज़ में बना रहता है। चलिए, निर्धनता के दुष्चक्र की व्याख्या कीजिए। वही निर्धनता और बेरोजगारी से क्या समस्याएं आएंगी उस पर आधारित है। 4 अंक 60 शब्द। राजकोषीय घाटे को समझाइए, और ये फिर वही ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो आर्थिक वृद्धि, आर्थिक विकास वाले टॉपिक से संबंधित है। ठीक, चलिए मोटे मोटे तौर पर क्वेश्चन सारे जो हम डिस्कस किए हैं वहीं पर से है, वही टॉपिक से है। अब इसके आगे तो बात वही हो सकती है कि आंसर फ्रेमिंग ही किया जाए, लेकिन उससे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो जो हमने बातें की हैं उसे हम इस क्वेश्चंस के तौर पर, क्वेश्चंस के सहायता से समझते हुए आगे बढ़ते हैं। मौद्रिक नीति से क्या आशय है, पंद्रह अंकों में है। मौद्रिक नीति के प्रमुख उपकरण की व्याख्या कीजिए। तो वही यहाँ पर इन्फ्लेशन भी आ जाएगा, मौद्रिक नीति का डेफिनेशन भी आ जाएगा, मूल्य स्थिरता, आर्थिक वृद्धि वाली बात आ जाएगी। फिर उसके बाद जो विभिन्न उपकरण है, C R R, S L R, repo rate, reverse repo rate, ठीक है, फिर और आपके क्वालिटेटिव भी हैं, loan to value ratio, consumer credit control, moral suasion, वो सारे पार्ट इसके अंतर्गत आ जाएंगे। तो दो सालों के जो हमने पेपर देखे, उस पेपर में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके डिस्कशन से भी जो हमने अभी तक समझा सिलेबस पर आधारित, वो सही साबित होता है। तो उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों के काम आएगा, आप लोगों के लिए लाभकारी होगा। और अगर किसी प्रकार का कोई प्रश्न हो या कोई सुझाव हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। चलिए फिर किसी वीडियो में किसी प्रोग्राम के तहत आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए take care, good bye and thank you.